यह तरीक होता है निकालने का कि जिस बॉडि का रेडियस अफ गाइरेशन निकालना है जिस एक्सिस के अबाउट उस एक्सिस के अबाउट मुमेंट अफ इनर्शिया को हम mk2 के प्रावर कर ले तो जो k है ऐसा मानते होई कि अगर वो पूरी body एक point mass होता तो उस axis से कितना दूर रखने पर वो same moment of inertia अपने को देता तो किसी axis के बहुत radius of variation निकालने का मतलब होता है कि उस axis के बहुत जो भी moment of inertia है उसको आप md square या mk square करो जहाँ पर m body का mass है and k is radius of time region यह भी काफी important है यह और किस में दो सवाल इसमें आए ना 19 में भी दो सवाल आए